तो राम राम किसान भाइयों, मैं RAJAT KISAN, किसान पाठशाला के साथ आज हम आए हैं निसरपुर के खेत में कपास की फील्ड पर, ठीक है। तो हमारे साथ भैया हैं, हम इनसे जानेंगे इन्होंने अपने खेत में क्या-क्या करा है, क्या-क्या अभी तक इसमें हो गया, कितने डीएपी और ये कितना डाला है खाद। तो नमस्ते भैया जी, अपना शुभ नाम सभी किसानों को परिचय दीजिए।
नमस्ते, मेरा नाम प्रवीण पाटीदार, निसरपुर।
जी जी, थोड़े जोर से, है ना।
प्रवीण पाटीदार, निसरपुर।
जी जी। अ, अभी हमने कपास लगाया हुआ है ना भैया, कितनी एकड़ में है ये?
ये नौ दस एकड़ में है।
नौ दस एकड़ में है ना। और कौन कौन सी है इसमें वैरायटी? ये खड़ा ऊपर चलने वाला है या फैलने वाला कपास है?
तीन वैरायटी है अपने पास।
तीन वैरायटी है।
हाँ, खड़ा खड़ा भी चलेगा, आड़ा भी,
तीन में जैसे, हाँ, खड़ा भी और आड़ा भी दोनों है, है ना जी, ठीक है।
दोनों वैरायटी है।
और जी, ये वाला कपास खड़ा चलेगा है ना।
अभी जो अपन जो खड़े हैं ये खड़ा चलेगा। हाँ
और ये इसमें फूल भी आ गए अपने कपास में, है ना।
हाँ, फूल आ गए।
कितना टाइम हो गया भैया इसको?
ये बाईस मई का है,
बाईस मई का है ना। अच्छा, यानी कि मई जून जुलाई आ गया है ना, दो महीने करीब हो ही गए, दो महीने कह सकते हैं,
जुलाई। हाँ, हो गया कि सत्रह हो गया आज।
सत्रह है ना, ठीक है, दो महीने होने में ही।
हम्म।
और हमने इस पर कितना स्प्रे और ये कर दिया अभी तक? दो महीने में, दो महीने में दो स्प्रे है ना।
अभी तक दो, दो
और खाद कितना डाला है?
एक बार।
एक बार डाला है ना।
हाँ, बढ़िया है, कोई तकलीफ नहीं।
ग्रोथ व्रोथ सब बढ़िया है, कोई परेशानी नहीं आ रही उसमें, कोई तकलीफ नहीं आ रही। और स्प्रे जो हमने करा है तो इसमें कौन कौन से कीड़े आ रहे, बारीक मच्छर और ये सफ़ेद मक्खी जैसे, कोई परेशानी?
हरे मच्छर है वो सब सफ़ेद।
हरे मच्छर, हरे और सफ़ेद है ना, तो हमने स्प्रे कर दिया, उससे ख़त्म हो जाएंगे वो।
हाँ, हो जाएंगे।
जी ठीक जी।
अब पच्चीस रोज बारिश डलेगी दवाई।
और हमें इसमें स्प्रे का कितना खर्चा आया भैया?
पर कोटी का मैं बोल सकता हूँ
जी हाँ, दो सौ लीटर कोठी पर कोठी का,
तो सात एक सौ का आया।
सात सौ रुपये पर कोठी है ना जी।
हम्म,
और हम भी किसान से, हम भी स्प्रे के किसान खर्च आदाय के ऊपर काम कर रहे हैं, तो हम किसानों के पास जाते हैं और उन्हें सलाह देने का काम करते हैं किस तरीके से किसान अपना खर्च कम कर सके, है ना।
हाँ हाँ
तो जैसे अगर हमने खाद डाला है तो खाद भी हमने अपना जैसे एकड़ पे कितना डाला है खाद?
हाँ, एकड़ पे दो बोरी।
दो बोरी है ना। तो इसको अगर हम भट्टी खाद लगा के अगर डालते अपने खेत में तो ये आपको एक एकड़ में ही, मतलब एक बैग में काम हो जाता आपका, दो बैग नहीं लगते।
हम्म, है ना।
क्या करना होता है, उसकी प्रोसेस बहुत ही सिंपल होती है भट्टी खाद की, कि जैसे आपने अपने खेत में एक बैग एकड़ पे खाद लिया, उसके बाद उसमें उसकी तीन गुना मिट्टी मिला दो, भट्टी खाद लगाओ, मिलाना है उसे और ढेर बना के रख देना है।
हाँ। अच्छा। हाँ।
सात दिन तक वो खाद एक्टिवेट हो जाएगा, ढक के रखेंगे हम तो एक्टिवेट हो जाएगा और उसको आप अपने डायरेक्ट पौधों पर डाल सकते हैं।
हाँ।
तो ऐसे में किसान खर्च कम हो जाएगा, एक बोरी में आपका काम हो जाएगा।
हाँ। हो जाएगा।
और इससे क्या है कि जैसे आपने डाला तो एक्टिवेट हो जाएगा खाद, तो डायरेक्ट पौधा भोजन उठा लेगा।
हम्म। हम्म।
किसान खर्च आधा, उत्पादन ज़्यादा, है ना।
ज़्यादा।
और स्प्रे में जैसे आपको सात सौ रुपये का खर्चा आया है, तो इसमें हम अगर मिट्टी का स्प्रे अगर करते हैं यहाँ पर तो दो सौ रुपये पर कोटी का आपको खर्चा आता।
हम्म।
उसमें किसान को करना कुछ नहीं है ज़्यादा, सिर्फ दो सौ लीटर पानी लेना है, बीस किलो खेत की मिट्टी और दो सौ ग्राम उसमें वाइसिनोमीटर मिलाना, बस कुछ नहीं बाकी।
पानी। हाँ। हाँ। कुछ नहीं मिला।
छत्तीस घंटे तक रखना है, एक्टिवेट हो जाएगा, स्प्रे कर दो दो सौ लीटर कोटी में, ठीक है भैया।
ठीक। हाँ।
और इसमें कोई परेशानी आ रही है अभी?
अभी तो कुछ नहीं लगा।
कुछ नहीं आ रही है ना, सब बढ़िया है जी।
बढ़िया चला।
तो ठीक है किसान भाइयों, यहाँ पर हमने कुछ जानकारी जानी और सर से मिले, बहुत अच्छा लगा सर आपसे मिलके, ठीक है। तो राम राम किसान भाइयों, मैं RAJAT KISAN मिलता हूँ आपको अपनी आने वाली वीडियो में। धन्यवाद।